श्री गनेशा या नमाहा, नमस्कार दोस्तो दोस्तो, चंद्रमा हमारे दैनिक राशी फल में काफी महत्व रखती है धाई दिन में चंद्रमा अपना स्थान बदल देते है उसी साब से हम पर चंद्रमा का अच्छा या बुरा प्रभाव दिखता रहता है और उसी तरह से हमारा दिन भी गुजरता है चलिए देखते हैं ये दिन आपके लिए कैसा रहेगा दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में नौवे भाव में रहेंगे दोस्तो ये दिन आपके लिए भागे शाली रहेगा इस समय में कर्म कम और लाब ज्यादा के योग बन रहे है इस समय में आपको भागे का अच्छा साथ मिल रहा है इस समय में आपका हर काम भागे के भरोसे पूरा भी हो सकता है इस दिन आप लखी रहोगे अपने लख को आजमाने का ये आपके लिए सही समय रहेगा इस दिन यात्राओं के प्रबल योग बन रहे है यात्राए होने की पूरी संभावना है छोटी मोटी कोई ना कोई यात्रा इस समय में हो सकती है इस दिन आपके बिजनेस या प्रोफिशन के लिए की गई यात्राए लाबदायक सिद्ध होगी अगर आप कही घुमने के लिए जानना चाहते है तो भी समय आप के लिए यादगार से दोगा इस दिन धार्मी की आत्राय भी हो सकती हैं इस समय में विदेश सेटलमेंट के भी योग बने हुए हैं अगर आप विदेश में सेटल होना चाहते हैं तो इस दिन शुरुआत करना आपके लिए कापी अच्छा रहेगा जो स्टुडेंट्स विदेश में पढ़ाई करना चाहते हैं उनके लिए भी ये एक अच्छा मोगा रहेगा इस दिन आपका मन प्रसन रहेगा आप जोसे भरे रहोगे हर काम को समय पर पूरा करोगे रुके हुए पेंडिंग कामों को पुरा करने के लिए ये सही समय है इस समय में आपके परिवार की ओर से भी आपको पूरा सपोर्ट प्राप्थ होगा इस समय में आपको परिवार का सुख मिलेगा संतान सुख मिलेगा और दामपत्य सुख भी इस दिन आपको जरूर पाप्त होगा अगर भाईयों के बीच कोई अनबन चल रही थी तो इस समय में वो अनबन समाप्त हो सकती है स्टूडन्स के लिए भी ये समय हर तरह से अच्छा रहेगा भाग्य और कर्म दोनों का सपोर्ट इस समय में स्टूडन्स को मिलने वाला है कम समय में आप ज्यादा अच्छी पढ़ाई कर पाओगे competitive exams देने वालों के लिए भी ये समय उत्तम है इस दिन आपकी सारी चाय पूरी हो सकती है आपके मन मताबिक दिन व्यतित करने का मोका आपको इस समय में मिल रहा है उसका लाब जरूर उठाए और जीवन के हर पल का पूरा आनन ले ये समय स्वास्ते के लिए भी काफी अच्छा रहेगा इस दिन आप फिट रहोगे पूरी तरीके से स्वस्त रहोगे मन में प्रसंदता रहेगी और एनरजी से भरपूर दिन रहेगा किसी पूरानी स्वास्ते परिशानी से परिशान है तो उसका इलाज भी इस समय में मिल सकता है दोस्तों चंद्रमा मन का का रख है और चंद्रमा की मजबू स्थिती आपके मन को प्रसन रखेगी इस समय में आप पॉजिटिव सोच के साथ दिन की शुरुआत करोगे व्यर्थ के लड़ाई जगडों से इस दिन आपका बचा होगा हर प्रकार से दिन आपके लिए काम्याबी से भरा रहेगा इस दिन पीले रंका अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और इस दिन शुब अंक रहेगा तीन अंक दोस्तों इस दिन सुबह टहलने जरूर जाए अपनी फिटनेस पर हमेशा ध्यान रखे हमारी सोच पर हमें नियंत्रन रखना काफी जरूरी होता है जो हम आज सोचते हैं वही हमारा कल भविश्य बनता है इसलिए सिर्फ अच्छा सोचे पॉजिटिव सोचे इस सुन्दर जीवन को हमें इश्वर ने प्रदान किया है इसलिए सुबह उठते ही मन ही मन में अपने माता पिता और भगवान को धन्यवाद जरूर कहे दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दरशन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तो व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीज़े होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीज़ों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीज़े नजर नहीं आती वह चीज़े हमारे चारो तरफ एक अजीब सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीज़ों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारतमक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते है अगर आप कही बहार से आते हैं और अपने जूते चपल इधर उधर कही भी उतार देते हैं तो ये अशुब होता है क्योंकि इधर उधर जूते चपल उतारने की आदत की वज़े से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होती है इससे उन्नती में बाधा आती है इसलिए आप अपने जूते चपलों को उनकी जगय पर ठीक प्रकार से रखे दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आते है कही भी जूते चपल फेक देते है कही पर भी उतार देते है कुछ कुछ लोग तो घर के entry के main door के सामने ही जूते या चपल directly उतार देते हैं ये तो बहुत ही गलत है साथ ही कुछ लोग जूते चपल उल्टे रख देते हैं उस पर ध्यान नहीं देते लेकिन इन चीजों पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है और जूते चप्पल हमारी जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते है दोस्तो ध्यान रखे जूते चप्पल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगए पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उनके रखे साप सूत्रा रखे जूते चप्पलों को उनकी जगए पर कुछ इस तरह से रखे को वो देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखे साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के च्छत के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के च्छत के उपर रख देते है ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के च्छत के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा negative effect डालती है यसलिए हमारे घर के उपर का जो भी area है वो पूरी तरह से साप सुतरा और हम जितना पास सकते हैं, उतना नहीं पास सकेंगे, क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी, इस वजे से घर के छत को पूरी तरह से साप सुत्रा रखें, क्लीन रखें, साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं, घर के उपर जाने के जो सीडि उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही जिन लोगों को पता नहीं है उनके घर आपको सामान मिलेगा ही लेकिन जिने पता है वो ल जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उस वज़े से मालक्षमी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्षमी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्या साम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घडी, जाडू, गमला इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशा इन चीजों से आपके घर में नकारात्म कुर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चिड़शेडा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है, आप जो भी कार्य करत उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं क्योंकि मकडी अपना चाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकड प्रभाव धिक बनाता है और वास्तो शास्त्र के अनुसार इस से सकारत्मक उरजा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उरजा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेशा साप सुत्रा रखे कम से गम एक महिने में अपने घर के हर कोने की साफ सपाई जरूर करें दोस्तो मुख्य द्वार भी हमेशा साफ सुत्रा रखे मुख्य द्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्य द्वार से ही हमारे घर में लक्ष्मी का प्रवेश होता है तो मुख्य द्वार को साफ सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग और घर की परिशानिया दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्तोत भी खुलने लगेंगे इसी के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तो वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मूरतिया जो घर के मन्दिर में हैं बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मूरतिया रखी है कुछ फोटो रखे रहे थे उने भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटेन नहीं कर पाते साफ नहीं रख उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथी दोस्तों कुछ तस्वीरे है जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर निगेटिविटी दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवर में उसी तरह की घटनाए घटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करे धन्यवाद